है गाइस वेलकम टो चैनल इस्टेडी फर इंडिया देखे उत्तर पदेश अधिनस सेवा चैन आयोग बूर्ड लखनौ ने छेत्री वा कल्यान अधिकारी का एक्जामनीशन 16 सेप्टेंबर 2018 को कंड़र्ट कराया था जिसका रिजल्ट अभी डिकलियर कर दिया गया है यहाँ पर सबसे वड़ा प्रश निकल कर आ रहा है कि कट आफ कितनी गई है आपको पता ते कि टछूड़ी हाई गई है रिजन क्या है और यहाँ पर आपको यहँद इभी दिखा थे कि इनुट्र को टोटल इनोंने कॉल किया हुआ है फिजद के लिए तो यहाँ पर पहले ही उत्तरप्रदेश अधिनास सेवा बोर्ड ने पहले ही ये नोटिस दे दिया था कि सिर्फ जितने पोस्ट हैं उतने पोस्ट के लिए उतने ही कैंडेट को कॉल किया जाएगा फिचकल के लिए फिर इसके बाद यह सीड बसती है तो फिर वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी तो पहले आपको रिजल्ड दिखा देते हैं टोटल कितने जैनल कडेगरी में कॉलिफाई किये हैं कितने ओवीसी कडेगरी एस्टी कडेगरी में कडेगरी वाइस इन्होंने रिजल्ड जो है घोसित किया हुआ है तो चलिए यह आपको रिजल्ड दिखा देते हैं सबसे पहले तो दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं उत्तरपते अधिना सेवा चैन आयोग यहां पर है और आपको यहां पर आयोग के विग्यापन संख्या वन परिच्छा ऑबलिक 2018 द्वारा समलित व्यायाम प्रसिचक एवन चेतरी युवा कल्यान प्रादेशी विकास दल अधिकारी समान चैन प्रतियोगात्मक परिच्छा 2018 के अंतरगत टोटल यहां पर देखे अगर सीट की अगर हम बात करें तो यहां पर टोटल आपको तो टोटल सीट आप यहां पर अधिकारी की नियुनतम सारेरिक मापदन जो पद सेवामनी मावली में है उसके लिए यहां पर 600 SC कैंडिट को ही कॉल किया गया है फिचकल के लिए जिसमें UR यानि के अनरिजर्ट 344 कैंडिट है SC category के बात करें तो 138 candidate है HT category के लिए 14 candidate और OVC category के लिए 184 candidate को call किया गया है वही वियायाम पर सिच्छा के 48 वदों में अनारचित वर्ग जो है 25, अनुसुची जाती 11, अनुसुची जन जाती 1 और अन पिछड़ा वर्ग के 11 भिहरतियों को physical के लिए call किया गया है यहाँ पर आपको देखा दें यह आजी result डिक्लियर किया गया है 25 फरवरी अप 2019 सची गुजी का signature यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके अलावा देखें च्छेतरी युवा कल्यान प्रादेसी विकास अलधिकारी के जिए list जारी की गई है जो UR के लिए है यहाँ पर आपके रोल नंबर है total आप रोल नंबर यहाँ पर मिला के अपना result डिक्लियर कर सकते हैं तो दोस्तो टोटल जो है result डिक्लियर कर दिया गया है अब मूल मुद्दे के बात करते हैं कि कटाफ कितनी गई है तो देखे total 680 पोश्ट के लिए यहाँ पर बात हो रही थी कि लगभख 10 times यानि 10 गुना candidate को कॉल किया जाएगा लेकिन यहाँ पर जब examination हुआ था यही उम्मीद थी कि 10 गुना candidate को कॉल किया जाएगा और वहाँ पर करीब करीव 6-7000 candidate को 680 पदों के सापच 6-7000 candidate को फिचकल के लिए बुलाया जाएगा वहाँ पर जो top 680 candidate होंगे उन्हीं से में से selection लिया जाएगा लेकिन यहाँ पर बाद में UPSC ने नोटिस जारी करके यह बोलाया कि जितने पोश्ट है उतने पोश्ट के लिए है उतने ही candidate कॉल किया जाएगे अब देखें यहाँ पर 680 post है 680 post के लिए total 680 candidate को कॉल किया गया है अब इसमें से कुछ candidate अपियर होंगे कुछ candidate अपियर नहीं होंगे पहली बात दूसरी बात है जो candidate अपियर होंगे जरूरी नहीं हो कि वो physical examination जो है यहाँ पर उसको जो criteria उसको follow कर पाएं उसको pass कर पाएं तो यहाँ पर जो लगभग 300 seat ही भरी जाएगी यहाँ पर first list में जिनकी भी call आई है अगर वो physical examination को cross कर रहते हैं तो उनका selection पक्का है अब यहाँ पर अगर 300 seat भर जाती है अब करीब-करीब 380 seat जो है अभी भी खाली रहेगी तो अब physical के लिए call करेगा ठीक है तो यहाँ पर ऐसे ही तब तक call करेगा जब तो total 680 candidate जो है completely 680 post जो है completely full up न हो जाए और यहाँ पर हम बात कर लेते कि तो दोस्तों अब बात कर लेते कटाफ की कि कटाफ यह अच्छेतरी वाकल्याड अधिकारी का कितना गया है तो तो टोटल आपके जो examination हुए थे वो 400 marks के हुए थे 400 marks के according ही यहाँ पर 680 पदों के सापच जो है सिर्फ 680 candidate को ही physical के लिए call किया गया है तो यहाँ पर हमको एक candidate मिले हैं जिनका 265 प्लस था 270 प्लस उनके answer की से marks थे लेकिन इनको जो है physical के लिए call नहीं किया गया है लेकिन एक candidate मिले हैं जिनका 280 तक 280 या 285 के बीच में मेरा answer की मिलाने पर इतने marks बन रहे थे तो इनको जो है physical के लिए call किया गया है अब अगर यहाँ तक call किया गया है तो यह मान के चलिए जो cut out अब यह देखे पूरा clear नहीं है जब तक धेर सारे candidate अपना candidate जो है answer की के call अथेंटिक marks नहीं बताएंगे कि कहां तक call होई है तब तक यह पूरा निकाला नहीं जा सकता लेकिन जहां तक उमीद है कि यह जो cut out गई है चेत्रिवा कल्याड अदिकारी की 280 प्लस गई है इतनी high cut आप जाने का मतलब है कि सिर्फ 680 candidate को ही यहाँ पर इन्होंनों call किया है अब जैसे जैसे यहाँ पर candidate जो है disqualify होंगे physical में या फिर नहीं appear होंगे इस physical में तो फिर महां से second waiting list जारी की जाएगी इस से थोड़े से कम marks वाले candidate के लिए तो जैसा भी होगा जो भी update होगा हम आपको कमेंट बाक्स में कमेंट कर देंगे मिलते ने स्टूडियों तो तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद